हेलो फ्रेंड, फिर से स्वागत है फास्ट इन्फॉर्मेशन में। मैंने दो दिनों तक वीडियो आप लोग के बीच लेकर नहीं आए थे, कुछ दीपावली का काम था, इसलिए मैं आज पार्ट सातवां लेकर आ गया हूं। आप लोग अगर इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पर मैंने बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियो डाला है, उसको पहले एक बार देख लीजिए, क्योंकि आपकी सिलेक्शन वहां से होने की बहुत चांसेस हैं। पहला, दूसरा और तीसरा वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट से। आज हम कोरोना को लेकर के आए हैं, क्योंकि कोरोना का भी टाइम चल रहा है, कोरोना से क्वेश्चन पक्का आएंगे ऐसा पूरा उम्मीद है, इसलिए कोरोना से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो चलिए आज पहला क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं कि कोरोना से कैसे कैसे क्वेश्चन आ सकता है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए, कोरोना का उत्पत्ति कहाँ से हुआ है? कोरोना का उत्पत्ति कहाँ से हुआ, मैंने यहाँ से क्वेश्चन उठाया। पहला क्वेश्चन, तो कोरोना की उत्पत्ति चीन के वुहान शहर से हुआ है, इसको याद रखना है। चीन के, चीन एक देश है, ठीक है। चीन की राजधानी कहाँ है? चीन की राजधानी बीजिंग है, चीन। उसके बाद उसकी प्रधानमंत्री वहाँ पर कौन है, उसके जो कुछ कुछ मंत्री हैं, वो सारी चीज़ आप लोग को याद रखना है। तो चीन के प्रधानमंत्री शी जिनपिंग हैं, उसको बस याद रखना है। बहुत बहुत प्रधानमंत्री पूछा जाता है, शी जिनपिंग याद रखना है। और चीन का वुहान एक शहर है, उसी शहर से एक कोरोना का ये मतलब उत्पत्ति हुआ था, वहीं से कोरोना निकल के आया हुआ था। अगला देख लेते हैं, कोरोना का नाम, नया नाम क्या है। देखिए, कोरोना का एक नया नाम रखा गया है। कोरोना का नया नाम डब कोविड नाइन्टीन है, यानी कि कोविड उन्नीस। कोरोना का नया नाम क्या है? जिस टाइम में कोरोना आया था उस टाइम में कोरोना नाम था, लेकिन अभी जो नया नाम है उसका वो कोविड उन्नीस है, ठीक है। कोरोना से बताओ, सॉरी बचाव का होगा, बचाव यहाँ गलत लिखा गया है, बचाव होगा, टाइप करने वाला ना गलती कर देता है, बचाव, ठीक है, यहाँ पर बचाव होगा, आप लोग समझ गए होंगे, बचाओ बचाव। तो बचाव का सही उपाय क्या है? कोरोना से बोलेगा, अगर इंटरव्यू लेने वाले बोलेंगे कि कोरोना से बचने के लिए मुझे क्या क्या करना चाहिए, आप सही उपाय बताइए, तो आप लोग क्या सब बताएंगे। देखिए, कोरोना से सही उपाय क्या है, पहले सबसे पहले है कम से कम दो गज का दूरी बना कर रखना। आप लोग सुनते होंगे ना, दो गज की दूरी और मास्क का ज़रूरी, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। कम से कम दो गज की दूरी आप लोगों को बना कर रखना चाहिए, डिस्टेंस बना कर रखना चाहिए। उसके बाद देख लीजिए, हाथ को आधे या एक घंटा के अंतराल पर धोते रहना चाहिए बीस सेकेंड तक। आप लोग जब भी हाथ धोते हैं तो आधे या एक घंटा के अंतराल पर आप लोग बीस सेकेंड तक हाथ धोइए, ठीक है। ये दूसरा उपाय हो गया। तीसरा उपाय देख लेते हैं, मुंह को मास्क से ढक के रखना। मुंह को मास्क से ढक के रखना है। अगर मास्क आपके पास नहीं है तो गमछा से ही ढक के रखना है, यानी कोई भी कपड़ा से धो ढक के रखना है। वो कपड़ा साफ होना चाहिए, गंदा वाला कपड़ा नहीं, साफ कपड़ा होना चाहिए।
तीसरा देख लेते हैं, सैनिटाइज़र से हाथ को फ्रेश करते रहना चाहिए। सैनिटाइज़र से आप अगर सैनिटाइज़र उपलब्ध हो तो उससे आप लोग हाथ में लगाते रहिए, नहीं तो साबुन से आप लोग आधा घंटा एक घंटा अपना हाथ को धोते रहिए। तो आपको interview को, आप interview लेने वाले को बताना है कि सर कोरोना से बचाव का है, मास्क लगा के रखना है, मुंह पे एक घंटा आधा घंटा के अंतराल पर हाथ को धोते रहना है बीस सेकेंड तक। उसके बाद आप लोग को जो उपाय है वह आपको कम से कम दो गज की दूरी, देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन बोलिएगा ना दो गज की दूरी, तो आपको बोल देगा कि एक गज में कितना मीटर है, कितना सेंटीमीटर। तो ये सब चीज़ आप लोग ध्यान में रखेंगे। तो इससे होगा कि एक मीटर मतलब आप उस उसी टर्म में बोले, मीटर में बोले या गज में बोले या फीट में बोले, तो उसका रिगार्डिंग जैसे कि एक फीट बराबर क्या होता है बारह इंची, एक इंची बराबर क्या होता है two point five four centimetre. इसमें क्या होगा, आपने दो गज बोली, देखिए गज शब्द क्या है ना, गज मीटर, ये मैथमेटिक्स का शब्द है, तो आपको मैथ का भी टेस्ट हो जाएगा। interview में क्या होता है, एक दो चार क्वेश्चन पूछता है, पांच क्वेश्चन, उसी में आपका सारा जानकारी ले लेगा, इंग्लिश का भी जानकारी ले लेगा, उसके बाद आपको आप हिंदी का भी ले लेगा, मैथ का भी ले लेगा, क्योंकि आपको हर चीज़ का जानकारी लेना है। क्योंकि एग्जाम तो ले नहीं रहा है कि दस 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 क्वेश्चन सारा डाल देंगे। आपको हर चीज़ का जीके का भी, हम जीके क्यों डालते हैं, बिहार से रिलेटेड जीके क्यों डालते हैं, वो आपको जनरल नॉलेज का भी जानकारी लेना चाहते रहते हैं कि कितना जनरल नॉलेज है। तो हर सब्जेक्ट का वो जानकारी आपको पाँच ही क्वेश्चन में ले लेंगे, सात ही क्वेश्चन में ले लेंगे। तो ये चीज़ लेना है। दूसरी चीज़ मैं एक इम्पोर्टेंट बात बता रहा हूँ, अगर आप लोग interview दे रहे हैं, अगर आपसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछने लगे तो आप घबराइएगा नहीं। बहुत स्टूडेंट क्या होता है कि जो स्टूडेंट interview दे के आता है बाहर, तो उनसे पूछता है यार क्या हुआ यार, पूछता है कि मेरे साथ बहुत क्वेश्चन पूछा गया। दूसरा बोलता है यार मेरे साथ तो चार पांच क्वेश्चन पूछा। देखिए अगर आपसे बहुत क्वेश्चन पूछता है तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका सिलेक्शन होने वाला है, क्योंकि आपको जितना अंदर तक गहराई तक ले जा रहा है, इसका मतलब है कि आपसे सब कुछ जानना चाहता है और आप में उसको इंटरेस्ट है, आपको रखने में उसको इंटरेस्ट है, आपको रख रखने लायक है, इसलिए आपसे ज़्यादा जानकारी लेना चाहता है। तो इससे घबराना नहीं चाहिए, आराम से धैर्य बना करके बॉडी को हिलाना डुलाना नहीं चाहिए, आराम से उसकी क्वेश्चन का आंसर देना चाहिए वन बाय वन करके अस्थिर से, तो ही आपको, क्योंकि बोलने का तरीका भी देखा जाता है, क्योंकि आप office attendant बनेंगे, आपको कोई आ, आ जाएंगे बड़ा पदाधिकारी और बोलेंगे कि हाँ हम जा रहे हैं, आप उनको बोलेंगे नहीं जाने देंगे, मतलब वहाँ पर कुछ बोली का संयम रखना पड़ता है। ये सारी चीज़ आपको सीखना पड़ेगा, ठीक है। तो वो सब चीज़ देखिए, मैं अगले अगले आगे आगे तक वीडियो बनाकर आप लोग को डालता रहूँगा। आज मैं दो वीडियो डालूंगा, दो दिन से मैं काम नहीं कर रहा हूँ, आज मैं दो वीडियो डालूंगा, ठीक है।
तो ये हो गया। अब देखिए लॉकडाउन से संबंधित, कोरोना से संबंधित बिहार में लॉकडाउन की प्रक्रिया कब से लागू हुआ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बोलेगा बिहार में लॉकडाउन। देखिए बिहार में लॉकडाउन की प्रक्रिया 14 मार्च 2020 से शुरू हुआ था। बिहार में जब स्कूल कॉलेजें बंद हुआ था वो 14 मार्च 2020 से बंद हुआ था, तो लॉकडाउन उसी दिन से घोषित हुआ गया था। लेकिन पूर्ण लॉकडाउन, संपूर्ण लॉकडाउन का जो बात जिस दिन से कुछ नहीं चलेगा, बस ट्रक कुछ नहीं चलेगा, वो आपको 25 मार्च से हुआ था, ठीक है, इसको याद रखना है, वो 25 मार्च से हुआ था। लेकिन लॉकडाउन सिर्फ 14 मार्च से हो गया था। उस दिन से स्कूल कॉलेज हर चीज़ बंद हो गया था, सिर्फ बस वस चल रहा था दो चार दिनों के लिए। उसका संपूर्ण लॉकडाउन की प्रक्रिया आप लोगों को 22 मार्च को, सॉरी पच्चीस मार्च को हो गया था। कोरोना का वैज्ञानिक नाम किसने दिया है? देखिए कोरोना का वैज्ञानिक नाम W H O, W H O के द्वारा कोविड नाइन्टीन नाम रखा गया। हम बोले ना कोविड नाइन्टीन अभी नया नाम है, तो देखो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उठेगा आपको, डब्ल्यू एच ओ। अब देखिए डब्ल्यू एच ओ का पूरा नाम क्या आता है? तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसको याद रखना है। डब्ल्यू एच ओ का पूरा नाम वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, एक संस्था है विश्व के लेवल पर, और उसी के द्वारा कोविड उन्नीस, कोविड नाइन्टीन नाम रखा गया है, वैज्ञानिक नाम है और डब्ल्यू एच ओ के द्वारा रखा गया है। तो आपको कोरोना का नया नाम कोविड नाइन्टीन हो गया, कोरोना का वैज्ञानिक नाम कोविड नाइन्टीन हो गया। कोविड नाइन्टीन का जो नाम रखा गया है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, उसका पूरा नाम होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या है। देखिए तो मैंने यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया आपको, एक दो क्वेश्चन और हम बताते हैं बहुत इंपॉर्टेंट। अब आपको पूछेगा कि डब्ल्यू एच ओ का पूरा नाम वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन हो गया। उसके बाद पूछेगा कि डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है, तो देखिए इसका मुख्यालय जेनेवा में है, ठीक है, कहाँ है? जेनेवा में है, इसको याद रखना है। डब्ल्यू एच ओ का डायरेक्टर कौन है? देखिए डब्ल्यू एच ओ बहुत इंपॉर्टेंट है ना, स्वास्थ्य को लेकर के विश्व का एक बड़ा संगठन है, तो इसीलिए उसके बारे में जानकारी आपको रखना होगा, क्योंकि जैसे ही डब्ल्यू एच ओ का उठेगा तो आपको पूछ सकता है डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है, तो जेनेवा है। डब्ल्यू एच ओ का हेड कौन है, डायरेक्टर कौन है, तो आपको बताना है टेड्रोस एनाधोम है, क्योंकि डायरेक्टर का नाम बहुत पूछा जाता है, हेड का नाम। उसके बाद पूछेगा कि डब्ल्यू एच ओ के जो कोविड नाइन्टीन का नाम रखा है वो क्या है, तो वैज्ञानिक नाम है। देखिए उसी के रिगार्डिंग घुरा फुरा के चार पांच क्वेश्चन पूछ सकते हैं, उसके अलावा डब्ल्यू एच ओ से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आएंगे क्योंकि वो बहुत हाई लेवल का हो जाता है, ठीक है। उसके बाद आपको दिखाते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछ देगा कि आपने बोले कि इसका ये बचाव है, आप बताइए दवा आ जाने के बाद क्या कोरोना समाप्त हो जाएगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दवा आ जाने के बाद क्या कोरोना समाप्त हो जाएगा? देखिए, दवा आने के बाद कोरोना तो समाप्त होगा नहीं, क्योंकि यह तो एक बीमारी है और बीमारी कभी समाप्त नहीं होता है। बीमारी को कम किया जा सकता है, समाप्त कैसे होगा? जैसे एक बुखार ले लीजिए, सर्दी ले लीजिए, भले ही आपको सर्दी या बुखार दो साल, पाँच साल, छः साल तक नहीं आए, इसका मतलब ये थोड़ी है कि बुखार या सर्दी ख़त्म हो गया। खुद से सोचिए, इसमें सोचने वाली चीज़ है। तो बुखार या सर्दी एक बीमारी है जो कि कभी ख़त्म नहीं होगा, बस उसको कम किया जा सकता है, समाप्त नहीं किया जा सकता है। कम हो जाएगा, आपको पाँच साल तक नहीं होगा, बट कभी न कभी एक दो बार तो होना ही होना है, तो उससे डरना नहीं है। तो उसी तरह से इसका जवाब देना है, कोरोना एक प्रकार का बीमारी है, यह कभी समाप्त नहीं हो सकता है, लेकिन इससे बचाव का तरीका आ सकता है और इससे काफ़ी हद तक बच सकते हैं। ठीक है, तो दवा आ जाने के बाद भी आप लोग को बता देना है कि दवा आ जाने के बाद भी कोरोना से, कोरोना को समाप्त नहीं किया जा सकता है, क्योंकि यह एक प्रकार की बीमारी है, लेकिन इससे बचाव हो सकता है, इसे काफ़ी हद तक बचाया जा सकता है। मे बी कभी-कभी हो जाए किसी को कोरोना का लक्षण तो हो जाए, लेकिन कभी होने होने वाला नहीं है, ठीक है, ना ही समाप्त होने वाला है। तो आपको मैंने ये सारे चीज़ें दिखाया। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक बार लाइक कर दीजिएगा, मुझे भी मोटिवेट मिलता है आपकी लाइक से। और भी अधिक जानकारी लेना हो तो मैं एक टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे दे दिया हूँ, वहाँ पर आप लोग जुड़ जाइए। सभी सारा गवर्नमेंट जॉब का नोटिफिकेशन मैं वहाँ से दे रहा हूँ। आपको एक वीडियो और देंगे, आप लोग वो वीडियो भी देख लीजिएगा। अभी तक जो स्टूडेंट मेरा पहला और दूसरा वीडियो नहीं देखे हैं वो देख लीजिए। देखते रहिए फास्ट information. अगला वीडियो हम लेकर आ रहे हैं जल्दी ही। Thank you for watching.